चीज़ पे कैसे क्या लगेगा। Very simple, state A, state B, state one, state B, union territory and foreign territory, ये चार चीज़ें हैं चार कॉर्नर में, आप देखो इसको, ठीक है। State one, state two, union territory and foreign territory. तो कोई भी गुड्स जब एक ही स्टेट के अंदर बिकेगा तो उसके ऊपर एक CGST लगेगा और एक SGST लगेगा। टैक्स का रेट तो एक ही डिसाइड करेगी काउंसिल। मान लो एक चीज़ है उसके ऊपर 18% टैक्स का रेट GST काउंसिल डिसाइड करती है, तो 18 में से 9% ऑटोमेटिकली CGST में चला जाएगा, 9% SGST में चला जाएगा। अगर 28% रेट है तो 14% स्टेट को चला जाएगा, 14% सेंट्रल को चला जाएगा। सिर्फ नोमेनक्लेचर अलग इसलिए है कि उस हेड में वो जाने से स्टेट और सेंटर को अलग-अलग इनकम डायरेक्ट चली जाएगी, इसलिए वो नाम अलग है। बट जो भी रेट होगा वो सिंगल GST रेट होगा, उसमें से एक पोर्शन जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट को जाएगा उसको CGST कहलाएगा और एक पोर्शन जो स्टेट गवर्नमेंट को जाएगा उसको SGST कहलाएगा। अगर आप एक स्टेट में से दूसरी स्टेट में अगर माल ले जा रहे हैं तो फिर आपको IGST देना पड़ेगा। What is IGST? Integrated Goods and Services Tax. It is nothing else but it is a total of CGST plus SGST. उतना ही रेट होगा। जैसे मैं suppose there is an item on which 18% rate of C, CGST plus SGST is there, तो 18% ही IGST होगा, उतना ही रेट होगा। तो मैं उस गुड्स को एक स्टेट से दूसरे स्टेट में अगर ले जा रहा हूँ तो उसके ऊपर मुझे 18% देना है IGST के नाम पे, और वो भरने के बाद मैं जब दूसरे स्टेट में इस माल को बेचूंगा तो उस स्टेट में जो मेरी लायबिलिटी बनती है SGST और CGST पे करने की, वो पे करने के टाइम ये IGST का मुझे क्रेडिट मिल जाएगा पूरा का पूरा। सो इसका मतलब ये हुआ कि IGST वो एक अलग टैक्स नहीं है। IGST जो है ये एक इंटरिम टैक्स है जिसको हम कहते हैं wash out tax. Wash out tax इसलिए कह रहे हैं कि IGST की कोई अपनी अस्तित्व है ही नहीं, वो वॉश आउट हो जाएगा। IGST अपने आप में कोई टैक्स है ही नहीं। नॉर्मली IGST कौन पे करेगा? बिजनेसमैन। जब वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट में माल शिफ्ट करेगा तब वो बिजनेसमैन पे करेगा और उसकी वो क्रेडिट ले लेगा। तो फाइनली IGST की कोई इनकम सरकार को नहीं होने वाली है। IGST की कोई अपनी इनकम सरकार को नहीं होने वाली है। इनकम जो होगी सरकार को वो CGST और SGST की ही होगी।
पूरी के पूरी इनपुट टैक्स क्रेडिट ले लेगा वो आईजीएसटी की, अपनी जब भी टैक्स लायबिलिटी आएगी उसके सामने। कुछ ऐसे ट्रांजैक्शन हो सकते हैं बी टू सी ट्रांजैक्शन, जैसे दिल्ली से सपोज नॉर्थ ईस्ट नागालैंड का कोई आदमी दिल्ली में आया और दिल्ली से एक टीवी खरीद के चला गया, तो वो अगर बताएगा कि भाई मैं नागालैंड ले जा रहा हूँ, ट्रांसपोर्ट कर रहा है, अपना ट्रांसपोर्ट में अगर भेज रहा है नागालैंड, तो आईजीएसटी लग के जाएगा। अगर वो बता नहीं रहा है कि मैं नागालैंड में ले जा रहा हूँ, तो वो तो स्टेट का ही, दिल्ली का ही एसजीएसटी और सीजीएसटी लगेगा। तो उस केस में आईजीएसटी जो वो पे करके नागालैंड में टीवी ले जा रहा है, वो आईजीएसटी की क्रेडिट कोई लेगा नहीं, लेकिन वो पड़ा रहेगा सरकार के पास, वो उसका विभाजन स्टेट और सेंटर के बीच में इक्वल हो जाएगा। अगर ऐसा कोई आईजीएसटी पड़ा रहेगा सरकार में तो उसका विभाजन बट बहुत छोटी ऐसी अमाउंट होगी। नॉर्मली गुड्स का एक स्टेट में से दूसरे स्टेट में ट्रांसफ़र सिर्फ व्यापारी लोग ही करते हैं, तो व्यापारी लोग आईजीएसटी पे करेंगे और उसकी क्रेडिट ले लेंगे। सो आईजीएसटी में कुछ बचेगा नहीं। IGST is not a separate tax. पहले जो था सी जी, सी एस टी था, central sales tax. You would be surprise कि सेंट्रल सेल्स टैक्स 2% के हिसाब से भी स्टेट की इनकम पचास साठ हज़ार करोड़ है। 2% के हिसाब से भी सी एस टी की इनकम, वो पचास साठ हज़ार करोड़ का पूरा बोझ कंज्यूमर के ऊपर जा रहा था, एडिशनल टैक्स जा रहा था सी एस टी का, सेंट्रल सेल्स टैक्स का, वो पूरा बोझ अब मिट जाएगा। अब आई जी एस टी पे करना पड़ेगा, लेकिन I G S T is a wash out tax. वो तो हम इसलिए ले रहे हैं कि भाई कुछ तो टैक्स सरकार के हाथ में आ जाए, उसके बाद वो किस स्टेट में ले जाए, जो करना है करे, लेकिन हमारे पास उतना ही टैक्स आ गया जितना हमको मिलना चाहिए, तो इधर उधर नहीं चला जाएगा। पहले ये करते थे कि सी एस टी जब भरना होता था तो सरकार को सी फॉर्म भर के ये बोलता था कि भाई हम तो सी एस टी में इसको इंटरस्टेट ले जा रहे हैं, और वो दूसरे स्टेट में माल पहुंचता ही नहीं था, उसी स्टेट में वो माल को दूसरे सिटी में उतार के उसी स्टेट में बेच देते थे विदाउट पेमेंट ऑफ टैक्सेस। तो जिस आइटम के ऊपर 14% स्टेट का टैक्स रेट था, उसके ऊपर वो 2% सी एस टी भर के छूट जाता था। अब ये नहीं होगा, अब पूरा का पूरा टैक्स उसको भरना पड़ेगा, तब वो दूसरे स्टेट में माल ले जा सकते हैं। उसके बाद उसकी जिम्मेवारी, अगर वो वहाँ पर दूसरी बार बेचता है तो जो सी जी एस टी और एस जी एस टी की लायबिलिटी उसको पे करने के लिए आई जी एस टी यूज़ करेगा, वरना आई जी एस टी तो सरकार के पास आ ही गया है। तो इस तरह का ये टैक्स है आई जी एस टी। दूसरी एक विशेष बात यह है कि जब फॉरेन टेरिटरी से कोई भी माल आएगा तो आई जी एस टी लगेगा। कस्टम ड्यूटी तो अलग है, custom duty is not getting merged in GST, please remember. Custom duty का जो कारोबार है वो तो अलग चलता ही रहेगा, उसको इस C G S T, S G S T में नहीं मर्ज कर रहा है। कस्टम ड्यूटी जो है वो डोमेस्टिक इंडस्ट्री के प्रोडक्शन के लिए अलग से सरकार डालती है, वो तो रहेगा, टेरिफ जिसको बोलते हैं, कस्टम टेरिफ, वो रहेगा। लेकिन कस्टम ड्यूटी के उपरांत उस कमोडिटी पे डोमेस्टिक इंडस्ट्री में GST काउंसिल ने जो भी रेट डिसाइड किया है उतना ही रकम आईजीएसटी के रूप में हम ले लेंगे उनसे। फिर अगर व्यापारी वो चीज़ को इंपोर्ट कर रहा है और फिर वो C G S T, S G S T पे करने की लायबिलिटी आती है दोबारा जब इंडिया में सेल करेगा, तो उसमें से वो आईजीएसटी का क्रेडिट उसको मिल जाएगा। लेकिन सबसे पहले तो इंपोर्ट के टाइम ही आईजीएसटी लग जाएगा। अब ये सबसे महत्वपूर्ण चेंज मेक इन इंडिया के लिए है, मैं आपको बता दूं कैसे, क्योंकि अब तक जो था वो ये था कि भाई हम एक्साइज ड्यूटी के इक्विवेलेंट सीवीडी लगा रहे थे। एक्साइज ड्यूटी जो लोकल इंडस्ट्री पे था उसके इक्विवेलेंट हम सीवीडी लगा रहे थे। उसके अलावा सिर्फ 4% सेड स्पेशल एडिशनल ड्यूटी लगा रहे थे। ये जो 4% एसएडी लगा रहे थे उसका मतलब ये था कि स्टेट गवर्नमेंट की जो वैट देनी पड़ती है लोकल इंडस्ट्री को, उसके बदले में हमने 4% एसएडी डाला था। अब वो 4% वो एक्चुअली स्टेट गवर्नमेंट तो 14% रेट ले रही है वैट का, लेकिन सिर्फ 4% देने के बाद वो माल इंडिया में आ सकता था। तो अब ये नहीं होगा। डोमेस्टिक इंडस्ट्री के ऊपर जितना टैक्स का बोझ है उतना ही टैक्स का बोझ इंपोर्टेड माल के ऊपर आएगा। तो इससे मेक इन इंडिया को बल मिलेगा कि नहीं? बल मिलेगा इससे, मेक इन इंडिया को इससे बल मिलेगा। तो ये एक परफेक्ट सिस्टम हो जाएगी कि लोकल इंडस्ट्री जितना टैक्स पे कर रहा है उतना ही इंपोर्टेड वाले भी पे कर रहे हैं, ताकि दोनों के बीच में अंतर नहीं रहे। पहले ये था कि इंपोर्टेड माल सस्ता पड़ता था और डोमेस्टिक माल जो है वो उनको बेचारे को तकलीफ पड़ रही थी इंपोर्टेड के सामने टिकने के लिए। तो this is a very significant change that is that is going to be brought about IGST लगाने से इंपोर्टेड माल के ऊपर। जिस तरह से स्टेट के अंदर स्टेट GST है उस तरह से यूनियन टेरिटरी के अंदर भी यूनियन टेरिटरी GST लगेगा। तो यूनियन टेरिटरी के अपने खर्चे चलाने के लिए जो टैक्स लगता है वो यूनियन टेरिटरी GST होगा और वो भी इक्विवेलेंट टू स्टेट GST होगा। CGST plus union territory GST union territory में लगेगा। और उसका जब भी आप कोई एक स्टेट से दूसरे स्टेट में या एक स्टेट से दूसरी यूनियन टेरिटरी में अगर माल ले जा रहे हैं तो आईजीएसटी दे, देना पड़ेगा। इसलिए ये पिक्टोरियल जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें एरो दिखा रहे हैं हम कि इंपोर्टेड माल आएगा तो भी आईजीएसटी देना पड़ेगा, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जाएगा तो भी आईजीएसटी देना पड़ेगा, दूसरे स्टेट से यूनियन टेरिटरी में फिर से जा रहा है तो भी आईजीएसटी देना पड़ेगा। बट हर बार आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट मिलती जाएगी इसकी, बट पूरा ट्रांजैक्शन का ट्रेल कंप्यूटर में लास्ट तक रहेगा। एक माल बनाया, वहाँ से लेके 4 स्टेट में घूमने के बाद 5वें स्टेट में अगर कंज्यूमर के पास पहुँचा तो भी इसका पूरा ऑडिट ट्रेल कंप्यूटर में रहेगा। ये इसकी बेनिफिट है GST की। Okay, next.